हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। आज हो गई है सात अक्टूबर और अब से आठवें दिन IBPS PO Pre का एग्ज़ाम है और अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया है। सच कहें तो ibps का ये ट्रेंड बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि एग्ज़ाम के कुछ दिन पहले एडमिट कार्ड आउट करना। अब पहले क्या होता था कि लगभग पंद्रह अठारह दिन पहले IBPS admit card out कर देते थे और अब लगभग सात दिन बचे हैं और अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया। अब ऐसे में होता क्या है कि जिनके एग्ज़ाम सेंटर्स पास में रहेंगे वहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिनके एग्ज़ाम सेंटर दूर होंगे तो रिजर्वेशन भी कराना पड़ता है। और इस महीने की बात करें तो ये फेस्टिवल मंथ है, ऐसे में रिजर्वेशन में भी परेशानियाँ होती हैं, थोड़े दिन पहले रिजर्वेशन कराने पड़ते हैं। तो इस बारे में ibps को थोड़ा सा विचार करना चाहिए कि जिस तरह वो पहले लगभग पंद्रह दिन पहले एडमिट कार्ड दे देते थे, तो पंद्रह नहीं तो लगभग दस बारह दिन पहले तो एडमिट कार्ड आउट कर दें, जिनके, जिससे कि जिनके भी एग्ज़ाम सेंटर दूर रहेंगे तो वो अपना रिजर्वेशन करा लें। अब कुछ स्टूडेंट्स को लग रहा है कि एडमिट कार्ड नहीं आया तो एग्ज़ाम पंद्रह से होगा कि नहीं होगा, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता है कि ऐसा पहले भी काफ़ी एग्ज़ाम में हो चुका है कि एग्ज़ाम के कुछ ही दिन पहले एडमिट कार्ड आउट हुआ। आरबीआई असिस्टेंट प्री की बात करें तो पाँच छः दिन पहले ही एडमिट कार्ड आया था, आरआरबी पीओ मेंस में देखने को मिल गया है। तो सभी स्टूडेंट्स से यही कहेंगे कि जिस रफ्तार से आपकी तैयारी चल रही है उसको स्लो नहीं होने देना है और अपनी तैयारी पंद्रह, सोलह और बाईस अक्टूबर के अकॉर्डिंग ही करें। बाकी आज देखते हैं कि IBPS PO Pre के एडमिट कार्ड का दिन है कि और थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।